दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ एक chemical doctor Fixit L W plus एक सौ एक और दूसरा है यहाँ पे अल्ट्राटेक का weather pro W P plus two hundred और तीसरा एक और आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं ये dr fixit का यहाँ पे तीन सौ एक P D क्रीट यू आर पी है। तो मैं इस वीडियो में आपको पहले बारी बारी से पूरी डिटेल में तीनों के बारे में बताऊँगा कि तीनों केमिकल अलग-अलग घर के जगह घर में कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल करना है, कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूँ कि जो ये केमिकल है ये हमारे घर को बनाने में काफ़ी अहम रोल प्ले करता है। ये हमारे घर के मजबूती को बढ़ा देता है, हमारे कंक्रीट के मजबूती स्ट्रेंथ को बढ़ा देता है, ड्यूरेबिलिटी को बढ़ा देता है। तो दोस्तों जैसा कि आप पहले आपको मैं बता दूं दो केमिकल के बारे में, dr fixit का LW+ एक सौ एक के बारे में और दूसरा कि अल्ट्राटेक का वेदर प्रो जो केमिकल है उसके बारे में।
तो ये जो
दोनों केमिकल है, सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो घर का फाउंडेशन होता है, जब हम फाउंडेशन की भराई करते हैं, फुटिंग की भराई करते हैं, तो वहाँ पे आपको ये केमिकल जो मसाला बनाते हैं वहाँ पे ये लगाना है, वहाँ पे इस मसाले की यूज करना है। कैसे यूज करना है दोस्तों, एक पचास के जी का सीमेंट का बैग में आपको दो सौ एम एल ये केमिकल डालना है, उसमें पानी आपको नहीं मिलाना है। मसाला जब बनाए तो उसी के साथ आप मिला दें, ठीक है। तो ये करता क्या है दोस्तों, कंक्रीट के स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, मसाले के उसके कंक्रीट के ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है और उसके बाद कंक्रीट को ये डेंस बनाता है। उसमें आसानी से जो है हनी कम आप देखते हैं कि बहुत जल्दी सीमेंट सूखने लगता है, तो उसमें क्या होता है कि कंक्रीट में बीच में गैप आ जाता है, हनी कम आ जाता है, तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं आता है। तो एक तो फाउंडेशन में हो गया। दूसरा कि जब आप घर का plinth बीम डालें तो उसमें भी आपको ये केमिकल यूज करना है। इससे भी जो plinth बीम होता है काफ़ी मजबूत होता है। दोस्तों आपको plinth बीम में ज़रूर ये दोनों केमिकल में से एक कोई केमिकल आप यूज कर सकते हैं। एक बोरी के मसाले में दो सौ एम एल आपको डालना है और plinth बीम में डालने से ये होता है कि ये मजबूती तो बनाता है ही, अगर plinth बीम तक आप अपने फाउंडेशन की फीलिंग कर देते हैं तो घर में आप देखते हैं कि बहुत जगह सीलन वगैरह आ जाता है, दीवार से पेंट और प्लास्टर जो है पपड़ी बन के गिरने लगता है। तो वो क्या करता है कि सीलन को ऊपर चढ़ने, आपके दीवार पे पेंट पे चढ़ने से भी आपको बचाता है। तो इसलिए वो एक वाटर बैरियर का काम करता है, यानी कि आपको डैम्पनेस से प्रिवेंट करता है। तो इसलिए आपको केमिकल वहाँ भी इस्तेमाल करना है। तीसरा चीज़, जब आप हम अपना वहाँ पे dpc डालते हैं, मान लीजिए कि plinth बीम के ऊपर आप दीवार उठा देते हैं दो, एक दो फीट तीन फीट तक, और फिर आप dpc डालते हैं, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं dpc डाल रहा है। तो dpc के लिए जो हम मसाला बनाते हैं उसमें भी आपको ये दो केमिकल में से एक केमिकल कोई डालना है। या तो आप अल्ट्राटेक का वेदर प्रो यूज कर सकते हैं या फिर आप dr fixit का LW+ एक सौ एक यूज कर सकते हैं। तो इसमें दोनों केमिकल में से एक आप अगर उस मसाले में डाल देंगे तो क्या करेगा कि वहाँ पे वो dpc में वो एक वाटर बैरियर का काम करेगा, वो वहाँ से सीलन ऊपर घर में चढ़ने नहीं देगा और साथ में आपका जो कंक्रीट तो मजबूत होगा ही, उसका घर का मजबूती तो बढ़ेगा ही।
तो और उसके बाद दोस्तों जब dpc का काम कर लेते हैं तो हम column की ढलाई करते हैं। तो column यानी column की जब आप कंक्रीटिंग करते हैं तो वहाँ पे भी आपको ये केमिकल इस्तेमाल करना है, क्योंकि दोस्तों column ही होता है जो कि हमारे पूरे घर का लोड लेता है, फिर वो फाउंडेशन पर ट्रांसफ़र करता है। तो column भी अगर हमारा वाटर प्रूफ रहेगा, उसमें से कहीं पानी नहीं सूखेगा, नहीं घुसेगा, तो हमारा सरिया में जंग नहीं लगेगा। तो इसलिए column में भी आपको ये केमिकल इस्तेमाल करना है। फिर आप छत की ढलाई करते हैं तो छत की ढलाई में बहुत जगह देखा जाता है क्या कि कुछ दिनों बाद वहाँ पे छत में से पानी गिरने लगा, पानी टपकने लगा, सीलन आने लगा। बहुत बार तो ऐसा देखा जाता है कि छत में अंदर अंदर पानी घुसता है तो सरिया में जंग लगने लगता है। फिर कुछ दिन बाद जो नीचे का प्लास्टर है या छत जो है नीचे की तरफ से पपड़ी बन के गिरने लगता है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो छत में भी आपको ये अगर केमिकल आप दोनों में से एक कोई केमिकल जब आप मसाला बनाते हैं तो उसी के साथ अगर मिक्स इसको कर देंगे तो छत भी काफ़ी आपका वाटर प्रूफिंग का काम करेगा। वहाँ पे अलग से आपको वाटर प्रूफ नहीं करनी पड़ेगी। और दूसरी बात ये कि उसका जो स्ट्रेंथ है कंक्रीट का वो तो मजबूत होता ही है। दूसरा कि उसी के साथ आप मिक्स कर देते हैं मसाले में तो एक प्लास्टिसिटी बना लेता है, तो उसमें कहीं से भी पानी घुसने की या मॉइस्चर आने की समस्या नहीं होती है, जिससे कि हमारा सरिया भी जंग लगने का चांस नहीं होता है। तो अगर एक बार अगर पानी कहीं से घुसने लगता है आपके कंक्रीट स्ट्रक्चर में, चाहे column हो, बीम हो, छत हो, फाउंडेशन हो, तो धीरे धीरे सरिया में जंग लगने लगता है और हमारा स्ट्रक्चर कमज़ोर हो जाता है। तो ये बहुत एक अच्छा सा वहाँ पे वाटर प्रूफिंग का भी काम करता है। फिर आप अगर सेप्टिक टैंक का वहाँ पे ढलाई करवा रहे हैं, जैसे सेप्टिक टैंक के नीचे का फर्श हो गया या सेप्टिक टैंक का आरसीसी का दीवार हो गया, तो वहाँ पे भी आप इसको केमिकल का इस्तेमाल करके फिर उसका ढलाई कर सकते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि सेप्टिक टैंक भी हम एक दीवार जो बनाते हैं फिर उसको वाटर प्रूफिंग करते हैं ताकि पानी उसमें कहीं से बाहर से ना आए या अंदर का पानी बाहर ना जाए। इससे वातावरण गंदा होता है, स्मेल आता है, साथ में हमारा आसपास का जगह है वो भी प्रदूषित हो जाता है। इसलिए वहाँ पे आपको बाद में उस दीवार पर वाटर प्रूफिंग करनी होती है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सेप्टिक टैंक की ढलाई में चाहे उसका दीवार हो चाहे उसका फर्श हो, तो आपको वहाँ पे भी एक वाटर प्रूफिंग केमिकल इस्तेमाल करना है। दोस्तों ये दोनों केमिकल में जैसे doctor Fixit L W plus एक सौ एक जो है ये भी मार्केट में आपको करीबन 120 से 125 रुपये लीटर मिल जाता है। वहीं जो अल्ट्राटेक का वेदर प्रो है वो भी आपको करीबन 110 से 120 रुपये लीटर मिल जाता है मार्केट में। तो आप आसानी से इसे खरीद के अपने घर में मसाला जहाँ भी लगाएं आप उसमें डाल सकते हैं। अब दोस्तों बात आ जाता है कि हमारा तीसरा जो इंपॉर्टेंट केमिकल था dr fixit का तीन सौ एक पी डी क्रीट यू आर पी, वो कहाँ पे इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों इसके भी बहुत फ़ायदे हैं। छत जब आप बना लेते हैं, छत की ढलाई कर लेते हैं, तो जब देखा जाता है कि छत की जब ढलाई हो जाती है तो उसमें सीलन वगैरह बाद में समस्या रहती है। तो उसी सीलन से बचने के लिए लोग क्या करते हैं कि छत पे वाटर प्रूफिंग का कोटिंग करवा के फिर उस पर छत पे प्लास्टर करवा देते हैं। तो जो छत पे आपको वाटर प्रूफिंग का कोटिंग करवाना है वो dr fixit तीन सौ एक पी डी क्रीट यू आर पी से ही कराना है। फिर दोस्तों इसी केमिकल का हम जब अपने बाथरूम का टाइल लगाने से पहले वाटर प्रूफिंग करते हैं, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं उसके बाथरूम का जो साइड साइड का एक फीट का दीवार है, फिर उसका फर्श है, वहाँ पे भी आपको यही केमिकल लगाना है। इससे बहुत फ़ायदा होता है। इससे क्या होता है कि एक तो वहाँ पे प्लास्टिसिटी फॉर्म बन जाता है। वो क्या करता है कि वाटर बैरियर का काम करता है, पानी नीचे उसमें सीपेज नहीं होने देता है। तो आपके बाथरूम से भी पानी टपकने की समस्या नहीं आती है, छत से भी पानी टपकने की नहीं समस्या आती है। और बहुत बार दोस्तों ऐसा भी होता है, जैसे हमने कई जगह अप्लाई किया है, जब आप सेप्टिक टैंक बनाते हैं, जैसे आप देख रहे हैं इसके साइड साइड की दीवार में, बीच की दीवार में और नीचे के फर्श पे इसी केमिकल को डॉक्टर फिक्सिट तीन सौ एक पीडीक्रीट URP को यूज किया गया है, जिससे क्या है कि बाहर का पानी अंदर ना आ पाए। इसलिए सेप्टिक टैंक में भी आपको यही केमिकल लगाना है। अब दोस्तों इस केमिकल को लगाना कैसे है, सिंपल सा आपको एक काम करना है कि जितना आप, जैसे कि एक आप जग ले लें या ग्लास ले सकते हैं, एक गिलास आप लिक्विड डालें तो फिर आपको एक ही गिलास आपको सीमेंट डालना है, यानी कि बराबर बराबर रेशियो में आपको सीमेंट और इसका लिक्विड मिक्स करके और तब इसको लग, घोल को लगा देना है, आपको इसमें पानी नहीं मिलाना है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उसको आपको पूरा जवाब देने का। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे।